किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ रामलाल धाकड़। आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। अगर आप एक बीघे में 25 से 30 क्विंटल लहसुन का उत्पादन लेना चाहते हो तो फिर आपको लहसुन की खेती भी उन्नत तरीके से करना पड़ेगा। कहने का मतलब यह है कि उसमें आवश्यकता अनुसार खाद डालना पड़ेंगे, समय समय पर स्प्रे करना पड़ेंगे और सिंचाई व अन्य बातों का भी विशेष तौर पर ध्यान रखना पड़ेगा। तो इस वीडियो में हम लहसुन की फसल में एक स्प्रे के बारे में बात करेंगे। जो स्प्रे अगर आप लहसुन की फसल में कर देते हो तो लहसुन बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा, लहसुन की जड़ों का विकास ज़मीन में ज़्यादा गहराई तक होगा, आगे चलकर उस लहसुन की पैदावार भी ज़्यादा होगी। तो वीडियो में विस्तार से बात करेंगे कि हमें लहसुन की फसल में किस चीज़ का स्प्रे करना चाहिए और कब कितनी मात्रा में किस प्रकार से स्प्रे करना चाहिए। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक ज़रूर देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटे का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे ही नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी आसानी से जुड़ सकते हो। किसान भाइयों, लहसुन की फसल को मुख्य रूप से तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की आवश्यकता सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि नाइट्रोजन पौधे में क्लोरोफिल की प्रक्रिया को तेज करता है, जिससे पौधे में हरापन बढ़ता है, पौधे की ग्रोथ तेज़ी से बढ़ती है और फास्फोरस तने और जड़ों का विकास करता है और पोटास पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, पौधे की जल अवशोषण क्षमता को बढ़ाता है और पोटास लहसुन के कंद के आकार व कंद में चमक को भी बढ़ाता है। तो लहसुन में हमें समय समय पर इन पोषक तत्वों का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। इसके लिए हम बुआई के समय पर एनपीके बारह बत्तीस सोलह या डीएपी के साथ एमओपी खाद का प्रयोग तो करते हैं, लेकिन इसके अलावा भी पौधे को समय समय पर इन पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इसके लिए हमें समय समय पर एनपीके घुलनशील खादों का स्प्रे जरूर करना चाहिए। तो जब हमारा लहसुन तीस दिनों के आसपास का हो जाता है तब हमें लहसुन में एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे अवश्य करना चाहिए, क्योंकि जब पौधा तीस दिनों के आसपास का हो जाता है तब वह वेजिटेटिव ग्रोथ करने की अवस्था में होता है। इसलिए अगर उस समय पर पौधे को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास मिल जाते हैं तो पौधा अपना भोजन अच्छे तरीके से बनाएगा, ग्रोथ भी तेज़ी से करेगा। हालांकि हम ग्रोथ बढ़ाने के लिए 25 से 30 दिनों के आसपास यूरिया तो डालते हैं, लेकिन हमें एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे भी ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि यूरिया का काम अलग होता है और एनपीके उन्नीस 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 का काम अलग होता है। अगर इसके प्रयोग करने की मात्रा एवं तरीके के बारे में बात करें तो आप एक एकड़ में एक किलोग्राम एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे करें और पंद्रह लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में सौ ग्राम।
एनपीके उन्नीस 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 प्रयोग आप सही तरीके से करें। जब आप उन्नीस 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 का स्प्रे करते हो तब खेत में नमी होना ज़रूरी है। पहले आप खेत की सिंचाई कर दीजिए, उसके बाद ही एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे करें, नहीं तो लहसुन के पत्ते जल सकते हैं। और आप पूरे खेत में एक समान स्प्रे करें, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने किसी जगह पर बहुत ज़्यादा देर स्प्रे कर दिया और किसी जगह पर बहुत कम देर स्प्रे किया। तो और हो सके तो आप एनपीके उन्नीस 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 के साथ सिलिकॉन बेस्ड चिप को भी ज़रूर मिलाएं, क्योंकि लहसुन की पत्तियां नुकीली होती हैं जिससे पानी पत्तियों से बहकर जल्दी से नीचे की तरफ चला जाता है। इसलिए सिलिकॉन चिप को मिलाने से स्प्रे का रिजल्ट और भी अच्छा मिलेगा। तो किसान भाइयों, हमारे इस वीडियो में कहने का मतलब यह है कि आप लहसुन की फसल में 30 दिनों के आसपास एक बार एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे अवश्य करें, जिससे लहसुन में पीलापन भी दूर हो जाएगा, लहसुन की ग्रोथ भी तेज़ी से बढ़ेगी। तो आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।